Hey guys, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ऊप्स कॉन्सेप्ट। तो ऊप्स कॉन्सेप्ट आपके इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप एंड्रॉयड या जावा के इंटरव्यू देते हो तो वहाँ पे इसका काफ़ी मेन रोल होता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ऊप्स कॉन्सेप्ट। और अगर आपने जावा और, और एंड्रॉयड में कोडिंग करनी है तो वहाँ पे भी आपको ऊप्स का कॉन्सेप्ट काफ़ी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड काफ़ी काफ़ी यूज़ होता है आपके कोडिंग में। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऊप्स के कॉन्सेप्ट आज मैं बिल्कुल डिटेल में आपको समझाऊंगा। तो करते हैं स्टार्ट अपनी video. So let's start it. तो गाइज ऊप्स के बारे में सबसे पहले मैं आपको इसकी एक फुल फॉर्म बता देता हूँ। OOP stand for object oriented programming language. तो ऊप्स की जो फुल फॉर्म है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, ये होती है Object Oriented Programming Language. और इसके बारे में अगर हम बता, बात करें तो ये क्या होता है, ये हमारी जो हम प्रोग्रामिंग करते हैं ना, डेवलपमेंट करते हैं, उसका स्टाइल बनाता है। मतलब कि OOPS is a style of programming for development. उसके अलग अलग टाइप के स्टाइल होते हैं, तो ऊप्स क्या करता है, वो स्टाइल डिफाइन करता है प्रोग्रामिंग के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऊप्स का अब मैं ये तो किताबी ज्ञान हो गया, अब मैं थोड़ा आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले एक बात बता दूँ कि ऊप्स का क्या होता है कि अभी तक की हमने किताबों में पढ़ा होगी कि Java is a object oriented programming language, but मैं आपको रियल में बता दूं, आपने ये काफ़ी कम जगह पढ़ा होगा कि जो सबसे प्योर जो लैंग्वेज है ना ऊप्स की, वो है स्मॉल टॉक। तो Smalltalk is a first pure OOP language. तो स्मॉल टॉक में प्योर ऊप लैंग्वेज यूज़ करी गई है। इसके अलावा अगर हम जावा की बात करें, जावा, सी, सी प्लस प्लस और पाइथन, इसमें क्या होता है कि इस just follow the OOPS concept, ये ऊप्स के कॉन्सेप्ट को फॉलो करते हैं, ये प्योर ऊप नहीं होती। ठीक है, तो ये बात ध्यान में रखना कि Java, C, C plus plus, Python ये सब कुछ ऊप्स को फॉलो करती है, पर ये प्योर ऊप नहीं होती। प्योर ऊप कौन सी होती है? स्मॉल टॉक। तो स्मॉल टॉक होती है प्योर ऊप लैंग्वेज। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपसे अगर इंटरव्यू में कोई पूछे कि प्योर ऊप लैंग्वेज कौन सी है, तो आप बता सकते हो कि स्मॉल टॉक है। ठीक है, तो अगर आपको ये, अगर आपने ये चीज़ अभी नवी सुनी होगी तो प्लीज़ अभी लाइक कर देना वीडियो को। तो बढ़ते हैं आगे। अब देखो, आ, हमने क्वेश्चन आता है कि हमने ऊप्स के कॉन्सेप्ट को कहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं। ठीक है, हमने ऊप्स के बारे में पढ़ लिया, ठीक है, बट अब क्वेश्चन बनता है कि हमने ऊप्स को यूज़ कहाँ पे करते हैं जावा के अंदर। ठीक है, तो वो मैं अब आपको बताता हूँ। तो देखो, ऊप्स का कॉन्सेप्ट हमारा कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है। फर्स्ट होता है हमारा क्लास में, उसके बाद हमारा inheritance, polymorphism, encapsulation, data abstraction और ऑब्जेक्ट। तो ये जो है ये इसके कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे इनको हम ऊप्स का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो class is a very important, जो आपको आगे मैं बताऊंगा आगे आने वाली वीडियोस में, जब आप एंड्रॉयड में डेवलपमेंट करेंगे या फिर जावा में प्रोग्राम डेवलप करोगे तो क्लास का वेरी इंपॉर्टेंट रोल होता है हर हर प्रोग्रामिंग में। ठीक है, तो एक ऊप्स का कॉन्सेप्ट है, ये इन सब चीज़ों में अप्लाई होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखो ऊप्स का जो है, एक मैं इसको आपको एक वो भी बता देता हूँ पैटर्न कि कैसे, जो मैंने अभी आपको बताया ना कि ये जो कॉन्सेप्ट है ऊप्स का कॉन्सेप्ट है, इन सभी में अप्लाई होता है। तो कैसे अप्लाई होता है ये मैं बताता हूँ आपको कि कैसे स्टेप बाय स्टेप होता है। तो सबसे पहले क्या होता है कि आ, मतलब कि इन सब की सबसे छोटी यूनिट होती है ऑब्जेक्ट, ठीक है। ऑब्जेक्ट के बाद होता है क्लास, क्लास के बाद इनहेरिटेंस, फिर पॉलीमॉर्फिज्म, एब्स्ट्रैक्शन एंड एनकैप्सुलेशन। तो ऐसे ऐसे बढ़ता जाता है। तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये प्रोग्रामिंग कैसे स्टार्ट होती है, मतलब कि समझ लो कि एक सबसे छोटा कॉन्सेप्ट, ऊप्स का जो सबसे छोटा कॉन्सेप्ट होता है वो कौन सा होता है, ऑब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद आती है हमारी क्लास, फिर इनहेरिटेंस, तो ऐसे ऐसे बढ़ता जाता है कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो ये मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया है कि कैसे इसका प्रोग्रामिंग होती है। अभी फ़िलहाल इस वीडियो में मैंने जस्ट आपको इसका ओवरव्यू दिया कि ऊप्स के उसका व्यू यूज़ कहाँ होएगा और कैसे होता है और इसके अंदर क्या क्या इसके कॉन्सेप्ट वगैरह होते हैं, ठीक है। अब ये जो इसके क्लास, ऑब्जेक्ट, इनहेरिटेंस, ये सब जो है ना, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसकी फुल क्लैरिफिकेशन बताऊंगा कि क्लास में हम ऊप्स का कैसे यूज़ करते हैं, ऑब्जेक्ट में, इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म, एब्स्ट्रैक्शन, एनकैप्सुलेशन, इनके बारे में बिल्कुल डिटेल में हम आगे आने आने वाली वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो में फ़िलहाल मैंने आपको इसका ओवरव्यू बताना था कि कहाँ पे क्या यूज़ होता है। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो और नेक्स्ट वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसमें हमने इसको बिल्कुल डिटेल में स्टडी करेंगे, इन सभी कॉन्सेप्ट को, क्लास, इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म, इन सबको हम बिल्कुल डिटेल में स्टडी करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then thank you so much. तो आने वाली वीडियो में अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Till then thank you so much.